नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कितना आपको मंथली खर्चा चाहिए अगर आप दुबई में फैमिली के साथ रहना चाहते हो। इसमें मैं मिनिमम खर्चों की बात करूंगा या थोड़े से Average खर्चों की बात करूंगा, जिससे कि आपको एक आइडिया लग जाए कि आपको कितना पैसा मिनिमम चाहिए एक महीने यहाँ पे मंथली बेसिस पे रहने के लिए एक फैमिली के साथ। तो बिना किसी टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप जो फैमिली का खर्चा हम मेन रहे तो मैं फैमिली में अज्यूम कर रहा हूँ आप एक कपल और साथ में आपका एक बच्चा है जो स्कूल जाता है, तो अगर उसके हिसाब से हम खर्चे लगाए जाएँ तो शुरू करते हैं रहने के साथ। तो रहने के साथ यहाँ पे दुबई के जो रेंट है, अगर आप फैमिली के साथ तो आप मिनिमम वन बी एच के तो देखोगे, तो वन बी एच के के यहाँ पे रेंट है जो मिनिमम मिनिमम में मैं आपको बता रहा हूँ पचास हज़ार दिरहम से लेके अस्सी नब्बे हज़ार दिरहम तक के कॉस्ट में आते हैं। तो अगर आप ऑन Average पकड़ो तो आप पचास हज़ार दिरहम भी लगाओ साल का, तो वो आपका चार हज़ार दिरहम पर मंथ का खर्चा पड़ जाता है वन बी एच के में रहने का। ये हो गया सिर्फ रहना। इसके ऊपर बिजली पानी का बिल होता है, वाईफाई का बिल होता है। तो जो बिजली पानी का बिल होता है वो देवा यहाँ पे होता है, जो बिजली पानी का इकट्ठा बिल आ जाता है विद टैक्स के साथ। उसका बिजली पानी का बिल वन बी एच के का जो ऑन Average आता है वो यहाँ पे होता है पाँच सौ दिरहम, ठीक है, पर मंथ के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। तो चार हज़ार दिरहम आपका हो गया हाउस का, पाँच सौ दिरहम आपका हो गया देवा का। इसके अलावा नेक्स्ट आता है आपका वाईफाई का बिल। वाईफाई भी यहाँ पे ऑन Average आप चार सौ दिरहम पकड़ सकते हो अगर आप अच्छी स्पीड वाला वाईफाई लेते हो तो। उसके अलावा मोबाइल का बिल, मोबाइल का बिल आपका लगभग सौ से दो सौ दिरहम पर मंथ मिनिमम लेके चलो पर बंदा। तो अगर आप दो जनों के लिए ले रहे हो तो उसका भी चार सौ दिरहम आप ऐड कर लेना इन बिल्स के इसमें। इसके अलावा गैस का आता है, गैस भी आप सौ से डेढ़ सौ दिरहम की आप गैस लगा सकते हो अगर आप डेली आपके घर में कुकिंग होती है तो वो आपका हो गया। तो ये सारे तो हो गए आपके डेली के बिल जो होते हैं जो भरने ही भरने हैं आपको, रेंट, आपका बिजली पानी का बिल, आपका गैस का बिल और आपका फ़ोन का और वाईफाई का बिल। ये सारे बिल्स आपको मंथली बेसिस पे फिक्स्ड कॉस्ट हो जाएंगे आपकी। इसके अलावा आती है ग्रोसरी की। अगर आप घर में खाना बनाते हो ऑफकोर्स ग्रोसरी भी करोगे तो वो हर किसी के लिए वेरी करेगी आपका डाइट क्या है, क्या है, वेज हो नॉन वेज हो, कितना फ्रूट्स खाते हो। बट ऑन एन Average अगर आप एक फैमिली के साथ रहते हो तो बारह से पंद्रह सौ दिरहम, हज़ार में भी हो सकता है, इतनी की ग्रोसरी तो आएगी अगर आप अच्छे से खाना पीना करते हो। ऑब्वियसली अगर आप रिड्यूस कर दो और मिनिमम पे आ जाओ तो और भी कम हो सकता है, बट ये इतना Average तो लगा के चलो कि आप बारह सौ दिरहम की ग्रोसरी तो करोगे ही। तो गाइस ये तो हो गई आपकी मिनिमम कॉस्ट जो आपको सर्वाइव करने के लिए यहाँ पे लगेंगी। इसके अलावा अगर आप ऑफकोर्स ऑफिस गोअर हो, यहाँ पे आप काम कर रहे हो तो आपको गाड़ी चाहिए होगी। तो ऑब्वियसली फैमिली के हिसाब से बिना गाड़ी के बहुत कम लोग यहाँ पे रहते हैं, बट मैं गाड़ी के साथ वाले खर्चे लगा रहा हूँ। अगर आप गाड़ी लेने का प्लान नहीं कर रहे, आपका ऑफिस बहुत ज़्यादा पास है तो आप इसको हटा सकते हो। और अगर आप गाड़ी लेते हो मिनिमम मिनिमम और ज़ीरो डाउन पेमेंट के हिसाब से लेते हो तो आपको पर मंथ की किस्त मिनिमम में आप ले लो, अगर सस्ती से सस्ती गाड़ी भी लोगे तो आठ सौ दिरहम पर मंथ पड़ती है। नई की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, अगर आप सेकंड हैंड ले लो तो सस्ती भी पड़ सकती है, लेकिन नई गाड़ी अगर आप लेते हो तो आठ सौ दिरहम की गाड़ी की किस्त होती है। उसके साथ अगर आप उसमें फ्यूल डालते हो तो ऑन Average पाँच सौ दिरहम पर मंथ का फ्यूल डलता है उसमें। उसके साथ उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट और यहाँ का जो मंथली सालिक कटता है टोल गेट का प्राइस, वो सब मिला के आप मोटा मोटा पकड़ लोगे तो सत्रह सौ अठारह सौ दिरहम गाड़ी का भी खर्चा बैठ जाता है। ट्रांसपोर्टेशन आ गई इसमें आपकी। और अगर आप इसके अलावा अगर आप गाड़ी नहीं लेते हो तो वो खर्चा आपका पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पाँच सौ से छः सौ दिरहम हो जाएगा, जिसमें आप मेट्रो और उसका कार्ड वार्ड बनवा सकते हो। तो ये आपके लिए वेरी कर सकता है, तो ये आप अपने आप से जोड़ लेना आपको क्या सही लगता है।
इसके अलावा ट्रांसपोर्ट हो गया। ट्रांसपोर्ट के अलावा होता है बच्चा, बच्चे की फ़ीस। तो अगर वो ऑफकोर्स बच्चा है, अगर वो स्कूल जाता है या डे केयर जाता है, वो डिपेंड करता है क्या है। लेकिन यहाँ पे इंडियन स्कूल अगर आप मिनिमम वही सबसे सस्ता है इंडियन हाई स्कूल जहाँ पे है, उसकी फ़ीस I guess पंद्रह सौ के आसपास से शुरू हो जाती है पर मंथ। शायद उससे सस्ती हो महंगी हो, आप उनकी वेबसाइट पे चेक कर लेना। बट ये हाँ वो सबसे ज़्यादा सस्ता स्कूल माना जाता है। इसके अलावा अगर आप हायर रैंक में जाओगे तो चार हज़ार पाँच हज़ार छः हज़ार ऊपर की कोई लिमिट नहीं होती, बहुत महंगे महंगे स्कूल्स भी हैं। लेकिन सिंस हम यहाँ पे एवरेज और मिनिमम कॉस्ट की बात कर रहे हैं तो हम इसका पंद्रह सौ दिरहम पर मंथ पकड़ेंगे। इसके अलावा आपका बात आती है बाहर घूमने जाने की, डाइन आउट करने की। ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मिनिमम एंड ऑन एवरेज अगर आप हफ्ते में एक बार भी जाते हो, महीने में चार बार जाते हो, तो चार से पाँच बार महीने में अगर आप बाहर डिनर करते हो या करते हो तो उसके आप पाँच सौ से छः सौ दिरहम तो मिनिमम मिनिमम लगा लो, लेकिन ऑन एवरेज आप आठ सौ दिरहम लगा के चलो। ये आपका हो गया डाइन आउट करने का चक्का। इसमें आपको ये आप कभी तीन बार डाइन आउट कर रहे हो, कभी आप मूवी देख रहे हो, या सब ये सब इसमें इंक्लूडेड हो गया आप ऑन अ मिनिमम बेसिस कि आप मिनिमम टू मिनिमम इतना तो बाहर जाओगे ही। तो ये सब अगर मिला लें तो पैंसठ सौ पहले हो गए थे, उसके ऊपर आपने का गाड़ी वाड़ी का कॉस्ट मिला के आपका लगभग लगभग ये सारा मिला के दस से साढ़े दस हज़ार दिरहम का कॉस्ट अभी तक बन चुका है, जिसमें हमने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं किया है, बहुत चीज़ों को काफ़ी लिमिटेड रखा है और उसके हिसाब से हमने कॉस्ट कैलकुलेट करी है। तो अगर आप यहाँ पे आ रहे हो और इन्हीं सब कॉस्ट के बारे में आप जानना चाह रहे हो तो this is an idea for you कि आप 2024 में दस साढ़े दस हज़ार दिरहम, ग्यारह हज़ार दिरहम तक की सैलरी विद नो सेविंग आपकी स्पेंड हो ही जाएगी, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे और भी खर्चे आते रहते हैं ऑन एन ऑनगोइंग बेसिस जो कि मैंने यहाँ पे नहीं लगाया है। तो वो सब आपको ध्यान रखना। फॉर एग्जांपल शॉपिंग नहीं ली है मैंने अभी, और, और भी बहुत सारे खर्चे हैं जो मैंने यहाँ पे नहीं लिए हैं जो कि आते जाते रहते हैं, तो वो आपको ध्यान में रखना है, बफर लेके चलना कि एक हज़ार दिरहम एक्स्ट्रा भी होने चाहिए, तो वो है। ये तो हो गई बात कि कितना खर्चा क्या है। लेकिन आपको मैंने इस जो वीडियो में खर्चे गिनाए हैं ये एवरेज और मिनिमम गिनवाए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये एक हार्ड एंड फास्ट रूल हो गया। यहाँ पे ऐसे लोग भी हैं जो छः हज़ार दिरहम पे भी सर्वाइव कर रहे हैं अपनी फैमिली ला के, बट अगेन उनका लाइफस्टाइल बहुत ही डिफरेंट तरीके का है। यहाँ पे ऐसे ऐसे एरियाज़ भी हैं दुबई के आउटस्कर्ट में, या कहीं लोग शारजा में रहते हैं, वहाँ पे आपको रेंट आधे में भी मिल जाता है। सो अगेन यहाँ पे रहने के तरीके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट हैं। मैंने आपको दुबई के अकॉर्डिंग और थोड़ा एक मिनिमम ऑन एवरेज लाइफस्टाइल के अकॉर्डिंग ये सारे खर्चे गिनवाए। लेकिन अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। आई होप ये आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। लेकिन अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो मेरे को ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आई हो तो मेरे को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ऐसी और वीडियोज़ आती रहेंगी। Thank you.